हेलो स्टूडेंट, मैं अजय सर, मेरे चैनल का नाम है अजय ट्यूटोरियल और मैं कर रहा हूँ मुश्किलें आसान, क्योंकि मैं सॉल्व कर रहा हूँ आपके बोर्ड के important और डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस को और टॉपिक्स को। आप लोग आप लोगों की डिमांड के अकॉर्डिंग, जैसे आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप उसके वीडियोस आपको बना के देने वाला हूँ। बोर्ड एग्ज़ाम के पहले ये सब कुछ, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट फैब से स्टार्ट हो रहा हमारा बोर्ड एग्ज़ाम, उसके पहले जितने भी आप चॉइस चाहते हो, जो भी आपका मतलब रिक्वायरमेंट होगा, वो सब मैं यहाँ पे कोशिश करने वाला पूरी पूरी कि मैं सबको वो वीडियोस दे पाऊँ। बहुत सारे डिमांड्स आ रहे हैं मुझे ऑलरेडी, तो मैं अकॉर्डिंगली मैं बनाते जा रहा हूँ वीडियो। तो आज का जो टॉपिक है Radius of gyration, ये बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आता है। एक बार moment of inertia तो समझ में आ जाता है, लेकिन Radius of gyration क्या होता है ये नहीं समझ में आता है। <clears throat> तो लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि moment of inertia मैंने एक्सप्लेन किया है। इसमें radius of gyration start, इसमें हम लोग करने वाले हैं Radius of gyration. ओके, ये रोटेशनल डायनामिक्स का ही पार्ट है, एक छोटा सा पार्ट है, बहुत ही इजी होता है समझने के लिए। थोड़ा सा दो एग्जांपल आप समझ लो तो Radius of gyration पूरी तरह से आपको समझ में आ जाने वाला है। वो दो एग्जांपल्स कौन से हैं? एक है मेरे पास इरेगुलर शेप बॉडी, इसका moment of inertia इस एक्सिस के अलोंग कितना होगा, मतलब ये सॉलिड बॉडी है, रिजिड बॉडी है, तो इसमें इस ये क्या है, इसके अंदर ये पूरी बॉडी सपोज ये भरी हुई है ऐसे पूरी बॉडी, तो इसके मास ना डिस्ट्रीब्यूटेड है बट अनइक्वली, मतलब अनयूनिफॉर्मली, सभी जगह पे सेम मास नहीं होगा। जैसे एक पत्थर ले लेते हो हाथ में, तो वो पत्थर अगर आप हाथ में लोगे स्टोन को, तो वो स्टोन का एक रेगुलर शेप नहीं होता है, कहीं ज़्यादा कहीं कम दिखाई देता है उसका वेट। तो ये इरेगुलर शेप बॉडी का केस वही सिचुएशन हो गई। तो इरेगुलर शेप बॉडी का moment of inertia हम लोग प्रैक्टिकली फाइंड कर सकते हैं, थियोरेटिकली नहीं। जो मतलब हम ये जो चैप्टर पढ़ रहे हैं ना, हम इससे सिर्फ क्या कर सकते हैं, रेगुलर शेप वाले कॉन्सेप्ट सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन इरेगुलर शेप हम लोग को प्रैक्टिकली जाना पड़ेगा। तो ये मैं बोलता हूँ कि इसका moment of inertia प्रैक्टिकली मिलता है हम लोग को, मतलब एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा उसके लिए, ऑब्जर्वेशंस करने पड़ेंगे और अकॉर्डिंगली आपको समझना पड़ेगा कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है, मतलब इसका टोटल मास डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ है, वो यहाँ पे पता चल जाएगा आपको। लेकिन आप थियोरेटिकली बहुत सारे रेगुलर शेप के फाइंड कर सकते हो। अब ये Radius of gyration का ही एक्सप्लेनेशन है जो मैं अभी दे रहा हूँ। अब दूसरा एक एग्जाम्पल है जिसमें आपको पूरी तरह से समझ में आने वाला है। सपोज हमारे पास एक रिंग है, राइट, ये रिंग शेप है और ये रिंग शेप में मैंने moment of inertia फाइंड करना है मुझे। एक एक्सिस है जो सेंटर से पास हो रही है, वहाँ से फाइंड करना है, राइट। ये एक्सिस सेंटर से पास हो रही है, इस जगह से फाइंड करना है मुझे ऐसे। ये पूरा ड्रॉ नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम है, हाँ ठीक है।
तो इसके सभी मास एक इक्वल डिस्टेंस पे सेटअप है। आप देख सकते हो, आप आप अपने हाथ में भी एक सपोज हाथ में पहनते हैं ना कुछ कड़ा जैसा मेटल का, तो उसमें भी समझ सकते हो उसका टोटल मास उसके सेंटर, इसको सेंटर वाली एक्सिस से इक्वल डिस्टेंस पर है, मतलब इसी डिस्टेंस पर ही पूरा ही मास उसका सिचुएटेड है। मतलब इसमें पता चलता है कि इसका टोटल मास कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, कितने डिस्टेंस पर है एक्सिस ऑफ रोटेशन से। तो यहाँ पर moment of gyration का काम नहीं, Radius of gyration का काम ही वही है। तो Radius of gyration का मैं पहले यूज़ लिखता हूँ। Radius of gyration क्या बताता हमको, गायरेशन अच्छे से लिख देता हूँ थोड़ा। Radius of gyration क्या बताता हमको, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास। किसी भी बॉडी का अगर Radius of gyration आपको पता है, मतलब आपको ये पता है कि टोटल मास, मैक्सिमम मास उसका कहाँ पर सिचुएटेड है उस बॉडी का, distribution of mass of the body, right. और ये रेगुलर शेप के लिए होता है। इरेगुलर शेप के लिए हम ऐसे डायरेक्टली कोई, क्योंकि यहाँ पे कहीं यहाँ ज़्यादा मास है, यहाँ कम मास है, तो अकॉर्डिंगली इसका डिस्टेंस तो चेंज हो रहा है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, ये रेडियस जो है इसका, ये किसके बराबर है, Radius of gyration के बराबर। अब Radius of gyration आपको धीरे धीरे समझ में आया होगा कि क्या होता है। Radius of gyration वो नंबर होता, ये वो डिस्टेंस होता है जो कि हमको बताता है कि कितने डिस्टेंस पर बॉडी का टोटल मास फिट हुआ है, टोटल मास सिचुएटेड है, राइट। तो मैं इसको डेफिनेशन डेफिनेशन तुम्हारे बुक में एक पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं दिया है, बट उसको डेफिनेशन को थोड़ा सा मैं मॉडिफाई करके बनाता हूँ। Radius of gyration is defined as, radius of gyration is defined as of the first fixed distance, fixed distance where total mass of the body, total mass of the body situated, body is situated, right. तो और वो डिस्टेंस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, Radius of gyration, right. ये हो गया उसका डेफिनेशन। अब मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ आप लोगों के लिए। डेफिनेशन बोले तो ये कि एक ऐसा फिक्स डिस्टेंस जहाँ पर बॉडी का पूरा पूरा मास सिचुएटेड होता है, राइट। इसके अकॉर्डिंग moment of inertia में जो फॉर्मूला था एम आर स्क्वायर, ये आर स्क्वायर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, रिंग के केस में ऐसा होगा के स्क्वायर लिख सकते हैं। सिंस रिंग के केस में क्या होता है, के और आर दोनों इक्वल होते हैं, मतलब आप देख सकते हो रिंग में जितना रेडियस है उतने ही डिस्टेंस पे पूरा मास सिचुएटेड है, राइट। तो इसके लिए मैं के का K square is equal to क्या लिख सकता हूँ, I upon M. Therefore K is equal to what, root I upon M.
राइट। तो moment of inertia sorry radius of gyration का फॉर्मूला हो गया moment of inertia upon mass of the body. अगर कभी आए क्वेश्चन आपको कि find out moment of inertia radius of gyration of any body, तो उसके लिए आपको moment of inertia पता होना चाहिए, राइट, तब आप Radius of gyration निकाल सकते हो। और इसका यूनिट क्या होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस है, unit of K is equal to metre, तो डायमेंशन एल वन, समझे। तो ये Radius of gyration का फिजिकल इंपॉर्टेंस के साथ मैंने आपको डेफिनेशन बताया यहाँ पर। ये इतना छोटा सा कॉन्सेप्ट हमको समझने के लिए आसान होगा कि Radius of gyration क्या होता है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कुछ भी डिफिकल्ट है, टॉपिक है, सब टॉपिक है, तो आप मुझे मैसेज करो, कमेंट बॉक्स में लिखो और मैं वो टॉपिक का वीडियो बना के आपको देने की कोशिश करूँगा। आपका एग्ज़ाम अच्छे से अच्छा जाए, ऑल the best, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।